हाईलो दोस्तों स्वागत है आपका बहुत बहुत स्किल नौलेज में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको कीबोर्ड में ये इंसर्ट की के बारे में बताऊंगा यानि कि आज मैं आपको इंसर्ट की के बारे में बिल्कुल लेटेस्ट चीज बताऊंगा वैसे अग चलिए इस वीडियो को पूरा देखना ताकि इंसर्ट के साथ शॉटकट का यूज करना आप भी सीख जाएं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं हाईलो दोस्तों मैं हूँ फरान टाइपिस्ट आप देख रहे हैं स्किल नॉलेज दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो बिना देरी किये चलिए जल्दी से आपको स्क्रीन पर ले चलते हैं देखिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे इंसर्ट की तो दोस्तों ये बहुत ही यूसफुल की है आप जरूर सीखें आपके बहुत काम आएगी देखिए इसके लिए हम सबसे पहले MS Word को ओपन करेंगे तो विंडो प्लेस आर दबाएंगे और यहां पर विंडोर्ड टाइप करेंगे फिर इंटर दबाएंगे तो अब हमारा MS Word आसानी से ओपन हो चुका है फॉर एक्जामपल अब हम यहां पर कुछ टाइप कर लेते हैं जैसे वाट इस योर नेम टाइप कर लेते हैं इसके बाद देखिए सीधे Office बटन पर किलिक करना है फिर नीचे देखिए Word आप्शन पर किलिक करना है दोस्तों यहां पर हम आपको दो चीज़ें बताएंगे बहुत ध्यान से समझना देखिए अब यहां पर आपको Simply Advanced पर किलिक कर देना है जब आप इतना करेंगे तो देखिए यहां आपको एक आप Option मिलेगा यूज दा इंसर्ट की टू कंट्रोल ओवर टाइप मोड तो हम यहां पर टिक कर देते हैं फिर ओके कर देना है जैसा कि आप देख रहे हैं अब इसका मतलब भी समझ लीजिए कि हमने ऐसा क्यों किया तो देखिए यह जो हमारा एक सेंटेंस टाइप है अब जैसे हम अपना करसर यूर के स्टार्टिंग में रखते हैं और देखिए बी डबल ओ के बुक टाइप करते हैं तो यहां पर आप देखेंगे कि वाट इस यूर नेम के बीच में बुक टाइप हो गया इसके बाद देखिए हम इंसर्ट की को एक बार दबा देते हैं इसके बाद चलिए हम फिर से book type करके देखते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जितने word हम type करते जा रहे हैं उतने ही letters सामने से cut रहे हैं बताने का मतलब यह है कि insert को जब दबा देंगे और किसी type matter में जब correction या editing करना हो तो जितने भी letters आप type करेंगे उसके सामने वाले उतने ही letters से cut चले जाएंगे यहां तक आप सब समझ गए होंगे दोस्तों insert से आप किसी भी चीज़ को paste भी कर सकते हैं वो भी आप समझ लीजिए तो इसके लिए हम फिर से office button open करेंगे तो mouse से open करना आपको मालूम हो गया होगा अब बगार mouse के भी सीख लेते हैं तो word option को open करने की shortcut की alt plus t plus o यानि की alt को दबा के छोड़ देना है और just t और o को दबा देना है यानि की alt t o को प्रेस करिए तो आपका word option आपके सामने होगा इसके बाद without mouse आपको down arrow को प्रेस करके advance पर आना है फिर आपको एक बाद tap की को प्रेस करना है इसके बाद keyboard के down arrow और tap का यूज करके या mouse के scroll से आपको नीचे यहाँ पर आ जाना है तो यहाँ पर देखिए एक option मिलेगा use the insert key for paste मतलब insert key को paste करने के लिए आप use कर सकते हैं तो simply आपको इस पर टिक कर देना है बस कुछ नहीं करना है और ok करना है या keyboard से enter को प्रेस कर देना है इतना करने के बाद जब ms word पर copy क करेंगे तो paste करने के लिए सिर्फ insert को प्रेस करना होगा केवल insert से आप paste भी कर सकते हैं दोस्तों इस वीडियो से पहले हमने insert के बारे में कुछ magical trick और shortcut provide किया था अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो i button में वीडियो मिल जाएगी और description में link भी मिल जाएगी आप उस वीडियो को जरूर देख लेना अगर नहीं देखेंगे तो कुछ समय में नहीं आएगा तो इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये information और shortcut अच्छे लगे हो तो like, share और comment करना साथ में next वीडियो के लिए subscribe करना ना भूलना ताकि आने वाली वीडियो आप भी सके हैं मिलते हैं अगली वीडियो में thank you